प्लीज आप मेरी इस वीडियो को बड़े ही द्यान से देखिएगा, सुनिएगा और इस वीडियो को लाइक और शेर भी जरूर कीजिएगा और इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन पार्ट भी जरूर पढ़िएगा, क्योंकि वहाँ पर जो हमारे online courses, हमारे app के थूर चलते हैं, उनके बारे में हमने जानकर ये upload कर रखी है और मेरे इस यूट्यूब चैनल को सस्क्राइब भी जरूर कीजिएगा और मैं मेरे इस यूट्यूब चैनल पर higher mathematics से related videos upload करता हूँ ये videos undergraduate, integrated courses और engineering mathematics के students के लिए बहुत ही बयोगी हैं तो प्लीज आप मेरे इस वीडियो को अपने friend circle में जरूर शेयर कीजिएगा ताकि आपका friend circle भी जादा जादा इन वीडियो का benefit उठा सके तो आईए हम आज का topic स्टार्ट करें तो देखो बहुत easy topic है common catenary तो common catenary हमें देखने को बहुत मिलती है common catenary क्या है जैसे for example दो electric poles के बीच में बाइर का लटकना दो electric pole के बीच में किसी तार का लटकना यहां फिर हम जो गरों में कपड़े वाड़ी तार बांते हैं उसे शेय बन दिया वो भी क्या होती है common catenary तो देखें common catenary की definition क्या है परिवाशा क्या है बहुत ही simple सी definition है इसकी कि सबसे पहली condition कैसी है रसी कैसी होनी जीए रसी या chain string और chain किस टाइब का होना जीए uniform एक समान जैसे यह है company made ऐसा नहीं होना जीए कि कहीं से रसी पतली है या कहीं से मोटी है इस तरीके से ऐसा नहीं होना जीए chain किस टाइब का हो string किस टाइब का हो बिलकुल एक समान uniform ठीके और अगर हम उस chain या रसी को कहां पे दो fix point के उपर लटकाते हैं तो इन fix point के बीच में देखिए आप मेरे left hand से right hand side तक जो chain या रसी के द्वारा करब बनेगा यह क्या कहलाएगा catenary कहलाएगा हम इसको क्या कहेंगे catenary और यह point कैसे हो सकते हैं एक point उपर एक point नीचे भी हो सकता है दोनों same height के उपर भी हो सकते हैं ऐसे भी हो सकते हैं दोनों के height क्या हो ऐसे भी हो सकते हैं बट ऐसा नहीं होना चाहिए द्यान दीजे आप यह common catenary नहीं होगा ओके ऐसा नहीं होना चाहिए यह common catenary यह catenary नहीं होगी तो देखिए क्या लिखा हुआ है इसकी definition के अंदर तो देखिए सबसे पहले हम common catenary को define नहीं करेंगे हम किसको define करेंगे catenary तो catenary की definition देखिए आप catenary क्या है What is catenary? If a uniform string or chain hangs freely under the action of gravity between two fixed points not in same vertical line ठीके किस type के points होने चाहिए vertical line के अंदर नहीं होने चाहिए ठीके उनके बीच में जो करव बनेंगा वो क्या गलाएगा catenary कब जब chain कैसी हो? Uniform The curve in which it hangs is called catenary ठीक है? बहुत ही simple सी definition है यदि एक समान डोरिया चेन को गुर्तवा करशन के दिन दो इस्थिर बिंदों के बीच में लटकाया जाता है तो उनके बीच में बनने वड़ा करव क्या कहलाता है? catenary कहलाता है लेकिन ये दोनों पॉइंट सेम वर्टिकल लाइन के उपर नहीं होने चाहिए यानि कहने का अगला ऐसा नहीं होना चाहिए दोनों पॉइंट यहाँ प्यादे ठीक है ऐसा नहीं होना चाहिए पॉइंट कैसे हो? ऐसे भी हो सकते है ऐसे भी हो सकते है ऐसे भी हो सकते है For example, A point और B point ये भी क्या है? Catenary ऐसा भी हो सकता है. ये A point और ये B point ये भी क्या है? Catenary, बट ऐसा नहीं होगा. अगर A और B point इस vertical line के उपर आएंगे, तो फिर common catenary नहीं बनेंगे. ठीक है? तो बहुत ही simple definition. तो next लिखेंगे आप common catenary. Common catenary क्या है? हाँ तो next definition लिखेंगे आप common catenary. सदारन catenary यहाँ पर समने catenary. तो common catenary को हम किस तरीके से define करते हैं? बहुत ही simple. ठीक है? यानि कि catenary और common catenary की definition के अंदर क्या difference है? इतना सा difference है. ओकी? catenary में हमने क्या लिखा था? if a uniform chain or string hangs freely. ठीक है? बट यहाँ पर क्या है? जान दीजेगा आप. if a uniform chain or string of weight of per unit length is constant, hangs freely under the gravity between two fixed points not in the same vertical line, the curve in which it hangs is called common catenary. कहने का meaning क्या है? यदी एक समान डोरी या जन्जीर को जिसका प्रती इकाई लंबाई बार कैसा हो? अचर हो. या आशर सुनिएगा आप. एक समान डोरी या चेन जिसका प्रती इकाई लंबाई का बार अचर हो. उसको अगर हम दो इस-तिर बिन्दों पर लटकाते हैं, ठीके, तो उन दोनों बिन्दों के बीच में बढ़ने बड़ा वकर क्या कहलाता है? कॉमन कैटनरी, अर्थात समने कैटनरी या सदारन कैटनरी कहलाता है. बस सिर्फ ये डिफरेंस है. यानि कि उस चेन का वेट है, वो भी कैसा होना चाहिए? परती ze ये रहरेंस होना चाहिए. फॉर इसांपल, जैसे 10 cm की हमारे पास कुछ चेन है, तो 1 cm का वेट, फिर 1 cm का वेट, फिर 1 cm का वेट कैसा होना चाहिए? गस्तेंट होना चाहिए. ठीक है ये इसका मिनी होता है अगर 20 मीटर की chain है तो एक मीटर का जो weight होगा एक एक मीटर का हम weight calculate करें तो वो कैसा आएगा constant ऐसी chain होनी जी अगर इस टाइब पी chain डोरी या जंजीर है तो उसको हम दो बिन्दों के बीच में लटकाएंगे तो बढ़ने बड़ा वक्र क्या कहलाएगा common catenary कहलाएगा और इस topic के अंदर जितने भी questions हैं जितने भी articles हैं वो सभी किस पे हैं common catenary के अपर चाहे question के अंदर catenary word ही use किया हो meaning क्या होगा common catenary यानि कि उस डोरी या जंजीर का जो weight होगा the weight of string और chain किस type का होगा per unit length is constant प्रती एकाई लंबाई का बाहर कैसा होगा constant होगा तो यह चीज़ा आपने याद रखने हैं तो अब आईए आप equation of common catenary यानि कि इसका first article हाँ तो next article लिखिया article number one okay first article prove that s equal to c 10 psi be an intrinsic equation of common catenary हमें सिज़ करना है s ब्राबर c 10 psi सदारन catenary का नैज समिकरन है यह हमारा target है ओके तो इसको हम किस टाइप से प्रूफ करेंगी तो प्रूफ लिखिया पार्टीकल का प्रूफ आप पार्टीकल ठीक है तो सब से पहले common catenary को हमने किस टाइप से प्राइन किया था ठीक है यूनिफर्म चेन हैंक बिट्विन टू फिक्स पॉइंट तो हम स्पोर्ज कर लेते हैं एंड बी आर टू फिक्स पॉइंट ओके लेट एंड बी आर टू फिक्स पॉइंट हम मान लेते हैं ए और बी दो इस्थिर बिंदू है ओके हमीं सी इस का लोएस्ट पॉइंट सी इस common catenary का लोएस्ट पॉइंट और इस सी से जाने वाड़ी लाइन इसको हम लोग क्या लिखेंगे य अक्सिस ओके एंड यह x-axis ओके और यह ओरीजन और oc equal to small c यह जो हाइट होती है ओसे c यह क्यों होता है small c small c is called parameter of common catenary this site is called parameter of common catenary common catenary का प्राचल कहलाता है तो लिख दो आप let oc equal to small c parameter of common catenary oc बराबर small c catenary का प्राचल है और c क्या कहलाता है vertex of common catenary सदारन catenary का शीर्ष कहलाता है point c ओके तो इसके बाद फिर हम लोग क्या करेंगे हम suppose कर लेते हैं p is any point at common catenary और इसके coordinate क्या है x and y ठीक है तो लिखिया आप let p x, y is any point at common catenary okay हम suppose कर लेते हैं p x, y सदारन catenary पर कोई बिंदू है and where यहाँ पर c r c p equal to s यनि कि हम p को किस टाइब से चूज करते हैं कि c p किस के पराबर हो s के equal यहाँ से लेकर यहाँ ता कि length कितनी है s okay और उसके बाद देखो common catenary के अंदर यह chain है वो किस टाइब के होती है uniform chain और इसका weight क्या होता है weight of per unit length is constant okay तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं let small w equal to weight of per unit length हम मान लेते हैं small w प्रती इकाई लंबाई का बार है ठीके then sw क्या होगा weight of rk cp ठीके एक length का weight small w है तो s length का कितना हो जाएगा sw और उसके बाद द्यांदो आप हम लोग क्या जानते हैं weight हमेशा किस side gear होगा vertical down ठीके इदर उदर नहीं होता weight किदर होता है vertical down तो इसका मिनिंग क्या होगा जो cp का weight होगा वो किस side gear होगा नीचे की और और कितना होगा s into w ठीके और अब देखिए इसी weight के करण sw weight के करण ज्यान दिजेगा sw किसका weight है rxcp का weight तो फिर क्या होगा point c और point p पर खिंचाव होगा tension होगा ठीक है किस side gear करण weight sw के करण बहुत ही simple सा याद रखने का तरीका है देखिए आप किसी का बार है sw cp का बार है rxcp का weight तो इसका मिनिंग क्या होगा इस weight के करण point c और point p पर tension होगे और tension हमेशा कहां पर होता है along tangent spur रेखा के अनुदिश ठीक है तो हम suppose कर लेते हैं इस weight के कारण c पर जो tension हो कितना है t0 आप इसको t0 भी कह सकते हो ठीक है और ऐसे ही p पर जो tension होगा वो कितना होगा t के ब्राबर याद रिखेगा आप ठीक है लिख दो आप let t equal to tension at p tension at p and t0 equal to tension at c t0 क्या है t0 क्या है lowest point पर tension अब उसके बाद द्यान दो आप जैसे हमारे पास रसी है चीक है मैं इसको लटका दूँ ठीक है कोई air flow ना हो हवा का भावना तो क्या होगा यह बिल्कुल ऐसे stable रहेगी रुख जाएगी यह अब तो हिल रही है मैं इसको गोड के साथ लगा दूँ तो इसके अंदर कोई moment नहीं होगा द्यान दीजेगा आप ठीक है तो इसका meaning क्या होता है ना हिलना ना हिलने का force equal to क्या हो नीजे के और force और left hand side के और force किसके equal हो right hand side की और जो force होगे उसके equal होंगे कब condition of equilibrium के अंदर समय अवस्ता की स्थिती के अंदर ठीक है तो देखो क्या करना होगा आपने को यहाँ पर T naught किस टाइप का है along left hand side SW किदर है vertical down लेकिन chain कैसी है इन equilibrium तो इसका meaning क्या होग कि ओपर के और force equal to नीचे के और force ठीक है force along upward equal to force along downward and force along left hand side equal to force along right hand side तो अब आप देखिए इसके अंदर क्या है T0 along left hand side है SW vertical down है T कैसा है ना vertical ना horizontal तो फिर क्या करना होगा आपने को T को resolve करना होगा T को हम तोड़ेंगे तो देखो calculus के अंदर हम लोग क्या पढ़ते हैं बहुत ही simple अगर x y plane के अंदर कोई curve है और उस curve के उपर कोई point है P जिसके coordinate क्या हो एक्स और y और यहाँ पर अगर हम tangent trace करते हैं तो यह angle क्या होता है साई यह angle किस के परापर होता है साई के परापर तो इसका meaning क्या है अगर हम इस tangent को कहां तक ले जए एक्स अक्सिज तक तो यह angle कितना होगा साई के परापर ठीक है और अब हम लोग क्या करेंगे इस T के दो component बनाएंगे इस T को resolve किया जाएगा ठीक है along x-axis and along y-axis कैसे तो आपने को resolve करना ना चाहिए तो आप देखिए जैसे for example हमारे पास ऐसा हो जैसे angle theta ये को force है F तो हम इसके दो part लिख सकते हैं कैसे इस side के अंदर क्या होगा F cos theta और इस side के अंदर क्या होगा F sin theta जैनि कि angle की direction के अंदर cos होगा और दूसरी direction के अंदर क्या होगा sin होगा तो आप ऐसे ही जब हम इस T को resolve कर तो इस side के अंदर इसका जो component बनेगा वो जाएगा T cosi और इस side के अंदर इसका जो component होगा वो क्या होगा T sin sin आप इसको देखिए आप F cos theta angle की direction में cos और angle के just opposite दूसरी side में क्या होगा sin होगा और उसके बाद हम लोग क्या करेंगे बहुत ही simple सा funda होता है तोड़ो और छोड ठीक है अब T को आपने निगलेक्ट कर देना है क्यों हमने T के दो पार्ड कर दिये कौन कौन से along horizontal and along vertical ओके तो अब आईए आप अब आप लिखी since chain in equilibrium चुंकी chain बिरामा वस्था में है ठीक है यहाँ आप ऐसा लिख सकते हो डोरी समय वस्था में है string in equilibrium तो इसका मिनिंग क्या होगा force along upward equal to force along downward तो पहली equation क्या पढ़ेंगे देखवा आप T sin psi equal to SW equation number first उपर के और force equal to नीचे के और force और दूसरी equation क्या बढ़ेंगी right hand side के और force equal to left hand side के और force तो right में कौन है देखवा आप डाइगराम देख़िए T cos psi along right hand side and T0 along left hand side equation number second और अब हमारा target क्या है 10 psi तो 10 का मिनिंग क्या होगा sin upon cos तब 10 बढ़ेंगा तो इसके रिए हम लोग क्या करेंगे now equation first divide by equation second equation first में equation second को divide करिए आप तो ऐसा करते है हमारे पास क्या होगा T sin psi upon T cos psi equal to SW upon T0 that is T से T cancel हो गया 10 psi upon cos psi को आप क्या लिख सकते हो 10 psi लिख सकते हो that is 10 psi equal to SW upon T0 और अब आपने क्या करना है अब आपने S लिखना है दोको आप तो यहां से S कितना आएगा S equal to आएगा T0 upon W okay and into 10 psi okay और अब according to answer ठीके अब देखो lowest point पर tension कितना होगा constant होगा ठीके जिसकों क्या लिखेंगे T0 लिखेंगे क्यों क्योंकि lowest point change नहीं होगा एक ही रहेगा catenary के अंदर ठीके यहां पर जो tension होगा क्या होगा constant और W भी क्या है constant weight of per unit length is constant T0 constant W constant तो हम लोग क्या करते हैं इसको एक निया constant suppose कर लेते हैं C तो S equal to C10 psi okay और side में लोगा वेर यहां पर C equal to T0 upon W ठीके तो अब देखिए आप cross multiply करने के पाद क्या देगा that is T0 equal to C into W तो कहने का लोग क्या होगा हमारे पास एक तो common catenary का equation आ गया है यहां पर intrinsic equation of common catenary ने सम्मी करने common catenary का दूसरा हमारे पास क्या आ गया tension at lowest point किसके बराबर होता देखो आप C into W के बराबर तो यह result आप याद रखिएगा ठीके अच्छा article है कई बार कुछ है था एक्जाम के अंदर simple है कोई भी problem नहीं है इसके अंदर ठीके देखो क्या हुआ है इसके अंदर एक चूज किया हमने एक चाप चुना हमने CP CP का वेट तो उस वेट के करण क्या होगा C per tension और P per tension C per tension कितना है T0 है और P per tension कितना है T है ठीक है और हमने किसी इस का जूज किया condition of equilibrium क्योंकि कि जब हम रसी को लटका देंगे जैसे electric wire है अपनी गर के सामने हम देखते हैं पतने कितने सालों से लटके हुए वह बिरामा वस्ता में equilibrium में है इसका मिनिंग क्या होता है उपर के और force equal to नीचे के और force left hand side के और force equal to right hand side के और force ऐसा करते दो equations बनेंगी और अब दो equations बनेंगी उनको हम divide करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा answer आएगा ठीक है और यहाँ पर यह constant है इस constant को हम क्या suppose कर लेंगे c और ऐसा करते ही common category का equation और अब थोड़ा सा यहाँ पर note करिए का equation first क्या है ठीक है equation first क्या देखो आप vertical component of tension आप लिख सकते हो vertical component of tension ठीक है और यह क्या है horizontal component of tension horizontal component of tension ओके तो यह याद रिखिएगा आप यह बार क्या होता है question गंदर एक्जाम में पूछा आता है कि आप tension का vertical component लिखिए या फिर tension का horizontal component लिखिए आप तनाव का क्षैतिस गटग लिखिए यह वर्टिकल गटग होता है और यह क्षैतिस horizontal ठीक है तो अगर ऐसा आता है तो आपने को पता होना ची एक्वेशन फरस्ट क्या है vertical component of tension and equation क्या है horizontal component of tension ठीक है और इन दोनों को डिवाइड करते क्या होता है common ketnery का equation बनता है ओके तो प्लीज बड़े द्यान से सुनिएगा आप ओके थेंक यू